तो आज ही हम लोगों ने इस चैनल पे कम्युनिटी पोस्ट किया है, आप लोग जाके देख सकते हैं। और वहां पे हमने पूछा कि कितने बच्चे इस चैनल पे 9th के हैं और कितने बच्चे इस चैनल पे 10th के हैं और कितने बच्चे ऐसे हैं जो 10th के एग्जाम दे चुके हैं, अब वो 11th में जाएंगे। सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार है जी। तो स्वागत है आप सभी का learn and fun पे 9th और 10th के चैनल पे। तो बहुत टाइम से अब लोग यहाँ पे हम लोग करियर डिस्कशन की बात कर रहे थे और जो बच्चे 10th से 11th में जा रहे हैं उन लोगों की बात कर रहे थे। तो बहुत सारे बच्चे जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है 10th के न्यू सेशंस के लिए, उनके कमेंट्स आ रहे थे कि सर नया सेशन कब से स्टार्ट होगा, सर नई क्लासेस कब से आएंगी, सर प्लीज़ जल्द से जल्द शुरू करा दीजिए। तो बच्चों वक्त आ गया है, वक्त आ गया है कि हम लोग नए कोर्स को आज से यहाँ से प्लान, आज तो पहले बात तो आपको एक प्लान देने वाले हैं हम लोग। प्लान से कहने का मतलब है जो बच्चे नए हैं इस चैनल पे मैं उनको बता दूं, हम हमेशा से इस चैनल पे एक सीक्वेंस और एक प्रोसेस से चलते हैं ताकि आपको बिल्कुल स्कूल जाने वाली फील आए या आपको बिल्कुल अपने किसी आसपास के ट्यूशन सेंटर पे जाने वाली फील आए। यानी एक प्रोसेस होगा कि यार MWF में क्या-क्या क्लासेस मिलेंगी, TTS में क्या-क्या क्लासेस होंगी और वो फिक्स टाइम पे आएंगी ताकि उसी टाइम पे आप उसको देखें और एक आप कह सकते हैं आपका एक एक टाइम मैनेजमेंट रहे। आपको पता ही नहीं क्लास 6 बजे आ रही है या 5 बजे आ रही है, 4 बजे आ रही है। देखो एक आध दिन ऊपर नीचे चलता है, टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, इश्यूज हो जाते हैं, लेकिन वो तो ऑफलाइन में भी चलता है, टीचर बीमार हो जाता है, बच्चे बीमार हो जाते हैं। लेकिन ओवरऑल जो प्लान रहेगा इस चैनल पे 10th की क्लासेस का वो क्या है। मैं 10th की क्लासेस से पहले बात कर लूँ 9th के बारे में, because यहाँ पे काफ़ी बच्चे 9th के भी होंगे। तो आज ही हम लोगों ने इस चैनल पे कम्युनिटी पोस्ट किया है, आप लोग जाके देख सकते हैं। और वहां पे हमने पूछा कि कितने बच्चे इस चैनल पे 9th के हैं और कितने बच्चे इस चैनल पे 10th के हैं और कितने बच्चे ऐसे हैं जो 10th के एग्जाम दे चुके हैं, अब वो 11th में जाएंगे। तो 11th वाले कोई बच्चा अगर यहाँ पे है तो उसको तो मैं बता ही दूं, अगर आपने कॉमर्स लिया तो हमारे पास कॉमर्स का चैनल है learn and fun commerce. अगर आपने साइंस लिया तो आपके पास 11th 12th का साइंस का चैनल है, और अगर आपने ह्यूमैनिटीज़ लिया तो आपके पास उज्ज्वला पुंज मैम का एक ह्यूमैनिटीज़ का चैनल भी है, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन या फिर फीचर चैनल्स पे कहीं पे मिल जाएंगे। लेकिन बात अभी वो नहीं है, बात यह है कि जो एग्जिस्टिंग 10th के बच्चे हैं, अगर आप 9th के बच्चे हैं तो जाके पोल करो, क्योंकि 9th की ऑडियंस को लेके अभी हम लोग ब्लैंक हैं कि कितनी 9th की ऑडियंस है, उसके हिसाब से उनका प्लान आएगा। बिल्कुल जैसा प्लान अब आज हम 10th का डिस्कस करने वाले, 9th का प्लान भी वैसा ही कुछ आएगा, लेकिन हमें पता नहीं है कि 9th की जनता कैसी है, कितनी है। तो वहां पे जाके पोल करो, और अगर आपको कम्युनिटी पोस्ट वगैरह नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे कमेंट सेक्शन पे लिख दो कि कितने बच्चे आप में से यहाँ पे 9th के, अगर उन्होंने वीडियो खोल ली है तो। ऑल दो ये वीडियो 10th के बच्चों के लिए है। चलिए, तो सबसे पहली बात 2022 और 2023 का जो सेशन है, जो कि अब एनुअल सेशन है, जहां पे अब टर्म 1 टर्म 2 नहीं रहने वाला है, उनके लिए क्या स्केड्यूल रहेगा learn and fun के चैनल पे, कैसे कैसे आपके पास लेक्चर्स आएंगे। उससे पहले <clears throat> शायद आपको ना पता हो तो मैं बता दूं, अगर आप नया नहीं हो तो, मैं पढ़ाता हूँ 10th को, 9th को, 11th को, 12th को साइंस। साइंस में मैं पढ़ाता हूँ फिजिक्स और केमिस्ट्री। बायोलॉजी आपको पढ़ाएंगी शिवांगी मैम, इंग्लिश आपको पढ़ाएंगी तान्या मैम, एसएसटी आपको पढ़ाएंगी उज्ज्वला मैम और मैथमेटिक्स आपको पढ़ाएंगे अक्षय सर, इस चैनल पे learn and fun पे। अब यहां पे अगर मैं आपको स्केड्यूल की बात बता दूं साइंस की, तो देखो क्या होता है यार, हमेशा से एक बात बहुत तय है कि अगर हम लोग एक चीज को एक रेगुलर टाइम पे करते हैं, मैंने अभी हाल ही में एक वीडियो डाली थी टाइम मैनेजमेंट के ऊपर इसी चैनल पे, जहां मैंने कहा था कि ठीक है अपने आप को अपने लेवल पे रिस्ट्रिक्ट नहीं करना है, लेकिन जब तक आपके पास दूसरे लेवल पे, आप अपने लेवल पे कब क्या पढ़ाई कर रहे हो ये अलग बात होती है, लेकिन आपको हमारी तरफ से क्या नॉलेज, क्या लेक्चर डिलीवर हो रहे हैं ये अलग बात है। तो पहले बात तो टाइम फिक्स करना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, आप सब शायद जानते ही हो कि सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई करके भी इंसान थोड़ा सा बोर होता है, तो, तो हम यहाँ पे सिर्फ पढ़ाई की बातें नहीं करते हैं, हम लोग पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा बहुत फन यहाँ पे करते हैं और वो पढ़ाई से रिलेटेड ही होता है कहीं ना कहीं, ताकि आपको नॉलेज भी मिले और साथ साथ फन भी मिले। तो वो सब स्केड्यूल में आने वाला है, उसके ऊपर डिस्कशन चलेगी। लेकिन और हम यहाँ पे मैं साइंस के बारे में भी बात करता रहूंगा कि कौन से लेक्चर में कौन से चैप्टर में हमें ज़्यादा मेहनत करनी है, कौन से लेक्चर में कौन से चैप्टर में हमें कम मेहनत करनी है। बाकी टीचर्स आपसे पहले पहले लेक्चर में मिलेंगे तो वो आपसे बात कर लेंगे। लेकिन सबसे पहले एम डब्ल्यू एफ और टी टी एस, क्या बात है बच्चों, एकदम ट्यूशन वाली फील आएगी। एम डब्ल्यू एफ यानी कि मंडे वेनसडे फ्राइडे, मंडे को आपसे मिलने वाली एस एस टी वाली मैडम, जिसका जिनका नाम मैंने क्या नाम लिख दिया यहाँ, क्या यार, what is this, what is this, Ujjwala ma'am. मुझे मैम स्पेलिंग याद है आपकी, ऐसा नहीं है कि मुझे स्पेलिंग याद नहीं है। अगर ये मैडम ये वीडियो देख रही हो, ये आ, कुछ गलती हो गई है। उज्ज्वल मैम क्या होता है बच्चों? कुछ नहीं होता, नाम है उज्ज्वला मैम। कोई बात नहीं बच्चों, नाम में क्या रखा है, पढ़ना है हमें। और बेटा उज्ज्वला मैम आपको पढ़ाएंगे एसएसटी यानी कि सोशल साइंस, मंडे को। टाइम बता रहा हूं मैं, अभी टाइम भी बताऊंगा मैं आपको, लेकिन बेटा मंडे वेनसडे फ्राइडे में से मंडे को एसएसटी वाली मैडम आपसे मिलेंगी, उज्ज्वला मैडम, और वो आपको एसएसटी पढ़ाएंगे मंडे को। फिर वेनसडे को आपसे अंग्रेजी वाली मैडम मिलेंगी, तान्या मैम, जो आपको अंग्रेजी पढ़ा देंगी। और फ्राइडे को आपको मैथमेटिक्स के सर मिलेंगे यानी कि अक्षय सर। सर क्या हफ्ते में इनका एक ही लेक्चर आएगा? इनिशियल डेज में तो आंसर है यस, इनिशियल वीक्स में तो आंसर है यस। धीरे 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 लेक्चर बढ़ा देंगे। शायद आप में से कुछ बच्चों को पता हो, हमने पहले भी learn and fun पे यही किया था। इनिशियली हम लोग इसका मतलब एसएसटी का, इंग्लिश का और मैथ्स का हफ्ते में एक एक लेक्चर डिलीवर करेंगे, बट बाद में उसको बढ़ा देंगे। अब आप कहोगे सर यहाँ पे साइंस कहाँ है? रुको जरा, सब्र करो बच्चों, अभी तो हुआ है एम डब्ल्यू एफ। तो मंडे को आएंगे एस एस टी वाली मैडम, टाइम बता रहा हूँ। वेनसडे को आएंगे इंग्लिश वाली मैडम, टाइम बता रहा हूँ। और फ्राइडे को आएंगे मैथ्स वाले सर, आपको मैं टाइम बता रहा हूँ। लेकिन बच्चों कमाल की बात देख रहे हो आप, टी टी एस में आपको ट्यूसडे को पढ़ाई जाएगी साइंस, आपको थर्सडे को पढ़ाई जाएगी साइंस और आपको सैटरडे को पढ़ाई जाएगी साइंस। यहाँ टेंथ क्लास की बात हो रही है, ध्यान दें, यहाँ पे बात हो रही है दसवीं कक्षा की। अभी नाइन्थ वालों से मैंने बात कर ली है, नाइन्थ वाले या तो कम्युनिटी पोस्ट पे जाके पोल करें नाइन्थ के हैं वो, या यहाँ पे कमेंट कर दें, पोल कर देंगे तो बेहतर रहेगा। अब सवाल ये उठता है कि क्या हम हफ्ते में बाकी सारे सब्जेक्ट्स को एक एक दिन दे रहे हैं, लेकिन क्या हम साइंस को तीन दिन दे रहे हैं? आंसर है यस बच्चों, तीन दिन दे रहे हैं। इसका कारण क्या है? सर ये तो आप गुंडागर्दी कर रहे हो। सर नहीं, मैंने नहीं किया, ये हमारी टीम ने डिसाइड किया, ऐसा नहीं है। ऑल्दो मुझे आपसे बहुत प्यार है, मैं चाहता हूँ आप मुझे ज़्यादा देखें, लेकिन स्टिल ये मेरा डिसीजन नहीं है, हमारी पूरी टीम का है। इसके पीछे कारण है। कारण क्या है? कारण बहुत सारे हैं, चलो कारण पर अभी क्या ही जाएं, वो आप धीरे धीरे समझ जाओगे कि साइंस में कई बार हम लोग भावनाओं में बह जाते हैं, कई बार हमें एक्सपेरिमेंट्स दिखाने पड़ते हैं, एक एक लेक्चर में पंद्रह पंद्रह मिनट एक्सपेरिमेंट ले जाएगा, कोई कोई ऐसा भी होगा। तो that is why we require initially more lectures of science. हाँ, ऐसा होगा जब हमारा साइंस का थोड़ा सा सिलेबस ट्रैक पे आ जाएगा, फिर हम बाकी सब्जेक्ट्स को बढ़ा दें, उसकी टेंशन नहीं, आपको पता है। नहीं पता है तो आप जाके चैनल पे देख लो, हम लोगों ने कितने अच्छे तैयारी कराई थी बच्चों। एग्जाम डे से सिर्फ दो महीने पहले हम लोगों ने चैनल लॉन्च किया था और पूरा सिलेबस बच्चों को टर्म टू का कराया था। एग्जाम डेज में मैराथन कराए थे और इतने हज़ारों बच्चे हमारे साथ जुड़ के उन्होंने तैयारी की और बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम भी गए उनके। तो उस चीज़ की टेंशन मत लीजिएगा आप लोग। लेकिन ट्यूसडे को साइंस, थर्सडे को साइंस, हफ्ते में तीन दिन आपको मिलने वाली है साइंस, साइंस, साइंस। बात समझ रहे हो आप? अच्छा, अब यहाँ पे साइंस में आपको पता है तीन हिस्से होते हैं। साइंस में हमारे पास तीन हिस्से होते हैं, केमिस्ट्री, फिजिक्स एंड बायोलॉजी। इसमें से केमिस्ट्री और फिजिक्स तो मैं आपको पढ़ाऊंगा, मैं, मेरा नाम अगर आप नहीं जानते तो इस मेरा नाम है आशु, ठीक है बच्चों। मैं और बायोलॉजी आपको पढ़ाएंगी शिवांगी मैम, बायोलॉजी आपको पढ़ाएंगी शिवांगी मैम, ठीक है। अगर आप हमारी फैकल्टी से अभी तक नहीं मिले हो, मैं आशु, साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बाकी सारी फैकल्टीज इसी चैनल पे आपको दिख जाएंगी, बैनर पे भी लगे हुए दिख जाएंगे, लेक्चर्स भी दिख जाएंगे, आप लोग देख सकते हो उन्हें, या जानते ही होगे आप, नहीं बात नहीं, कोई बात नहीं, नहीं भी जानते तो आप जान जाओगे। लेकिन टी टी एस में आपको मिलने वाली है साइंस। अब जब केमिस्ट्री या फिर फिजिक्स का लेक्चर चल रहा होगा तो टी टी एस में मैं आपसे मिलूंगा, लेकिन अगर कोई बायोलॉजी का चैप्टर चल रहा है तो आपसे शिवांगी मैम मिलेंगे। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी साइंस के बारे में बात करूं कि कितने कौन कौन से चैप्टर ज्यादा लेक्चर लेंगे। जैसे केमिकल रिएक्शन इक्वेशन एक छोटा चैप्टर है तो कम लेक्चर चलेगा, ले जाएगा, मतलब आप मान के चल सकते हो कि एक हफ्ते में हम वो चैप्टर खत्म कर लेंगे।
लेकिन कई चैप्टर जैसे कि लाइट, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन काफ़ी ज़्यादा बड़ा, काफ़ी ज़्यादा लेंदी चैप्टर है, तो ज़्यादा लेक्चर्स भी लेगा वो, ऐसा है। अब जहां तक मुझे लगता है कि सोशल साइंस यानी एसएसटी और इंग्लिश में ऐसे कोई बड़े बड़े चैप्टर नहीं होते जो दो दो हफ्ते चले, मतलब मैं गलत भी हो सकता हूँ, एक आध हो भी सकता है, लेकिन मुझे जहां तक लगता है ऐसा नहीं है। मैथ्स में होते हैं ऐसे चैप्टर, लेकिन और मैथ्स के आगे जाके लेक्चर बढ़ाए भी जाएंगे, लेकिन एसएसटी और इंग्लिश में अक्सर, और खासकर इंग्लिश में तो आपको पता ही है, एक एक चैप्टर एक एक क्लास में या हार्डली दो दो क्लास में दो दो लेक्चर में निपटाया जा सकता है। तो दैट इज वाई उनको थोड़े से कम लेक्चर की रिक्वायरमेंट है। लेकिन साइंस में लाइट चैप्टर है, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर है, कार्बन अगर पूरे आ रहे हैं, अगर अभी हम बात करें डिलीटेड पार्ट की भी बात कर लेंगे, तो ये चैप्टर ऐसे ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ लेक्चर्स चाहिए। ऑफलाइन क्लासेस में तो एक एक महीना चलता है लाइट चैप्टर। ऑब्वियसली बात है, यहाँ पे आप लोग नोट नहीं करोगे, वहाँ तो हम डायग्राम बनाते हैं, बच्चा फिर उसको नोट करता है, तो डबल टाइम लग जाता है। यहाँ तो बस हम पढ़ाएंगे, आपको स्लाइड्स मिलेंगे, पीपीटी मिलेगी, नोट्स मिलेंगे, आ, मतलब नोट्स तो नहीं, पीपीटी मिलेगी, और फिर आप उसको अपने लेवल पर नोट करेंगे, तो टाइम कम लगता है। एक महीना तो नहीं, लेकिन फिर भी दो हफ्ते तो मान के चलो आप, चार पाँच पाँच लेक्चर छः लेक्चर तो मान के चलो आप। दैट इज वाई ना साइंस को ज़्यादा समय चाहिए। फिर एक्सपेरिमेंट भी देखने, उनके शॉर्ट्स भी रिकॉर्ड करने, शॉर्ट्स भी आएंगे एक्सपेरिमेंट के, और कई एक्सपेरिमेंट तो लाइव क्लास के दौरान ही आपको दिखाए जाएंगे। तो कहने का मतलब है अभी इसलिए ऐसा किया गया कि साइंस को तीन दिन दिए गए हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। अब प्रोसेस क्या रहेगा, जनरली ऐसा होगा, जनरली ऐसा होगा कि सबसे पहले उठाई जाएगी केमिस्ट्री, फिर उठाएगी बायोलॉजी, और फिर उठाई जाएगी फिजिक्स। हो सकता है कुछ बदलाव इसमें हो जाए, जैसे कि जहां तक मुझे लग रहा है कि हम लोग सबसे पहले तो केमिस्ट्री उठाएंगे, मैं उठाऊंगा, और फिर उसके बाद हम बायोलॉजी, क्योंकि ऑफलाइन में तो मैं यही करता हूँ, ऑल दो मेरी अभी टीम से इसके रिगार्डिंग बात नहीं हुई है कोई कि हम किस सीक्वेंस में चलेंगे, लेकिन मैं चाहूँगा कि हम इस सीक्वेंस में चलें। हो सकता है कुछ बदलाव आ जाए, शिवांगी मैम कहीं और अगर बिजी हो तो पहले हम फिजिक्स भी ले सकते हैं, और मैं कहीं बिजी हूँ तो वो वो हो जाएगा। लेकिन आपके पास टीटीएस में ये लेक्चर्स आएंगे। अगर केमिस्ट्री का कोई चैप्टर शुरू किया है तो ऑब्वियसली बात है उसे खत्म करके ही हम लोग बायोलॉजी पर चलेंगे, और बायोलॉजी शुरू किया है तो उसको खत्म करने के बाद ही फिजिक्स पर चलेंगे। ऐसा नहीं है कि एक ही साथ दो दो चैप्टर साइंस के शुरू कर दिए गए, नहीं। फिर मैंने आपको कहा पूरी ट्यूशन वाली फील आपको देने वाले हैं। अब दो बातें बची, संडे क्या होगा और टाइम क्या रहेगा। तो पहली बात, इन सारे लेक्चर्स का जो टाइम रहेगा वो रहेगा पांच बजे। यहां सारे लेक्चर्स का जो टाइम रहेगा वो पांच बजे रहेगा। कल रात को पौने बारह बजे इलेवन फोर्टी फाइव पे हमारी पूरी टीम की गूगल मीट पे मीटिंग हो रही थी, तो ये लेक्चर्स की वहाँ बात चल रही थी। तो मैंने उनको ये बोला कि मैं चाहूँगा कि जब भी कोई गवर्नमेंट हॉलीडे हो, कोई भी गवर्नमेंट हॉलीडे हो, जिस दिन हम लोग ज़्यादा बिजी, होली दिवाली की मैं बात नहीं कर रहा, कोई गवर्नमेंट हॉलीडे आती है जिस दिन हमारा हम कुछ भी नहीं कर रहे होते हैं लेकिन छुट्टी होती है, तो उस दिन मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि अगर उस दिन टीटीएस है तो हम दो दिन तीन दिन पहले अनाउंस कर देंगे कि जो भी हमारा लेक्चर आने वाला होगा वो लेक्चर हम लोग लाइव देंगे आपको। मतलब मैं एटलीस्ट अपनी तरफ से आपको बता रहा हूँ, बाकी टीचर्स भी कोशिश करेंगे। लेकिन जिस दिन भी गवर्नमेंट हॉलीडे होगी, जिस दिन मान लो कोई एक ऐसा दिन है, मैं ऐसे बोल रहा हूँ, मुझे पता नहीं है कि इस दिन कुछ काम होता है कि नहीं, लेकिन मैं कुछ नहीं करता, मान लो ऐसे पोंगल है और पोंगल की छुट्टी है और हम उस दिन कुछ भी नहीं कर रहे हैं, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, हो सकता है कोई बच्चे बिजी भी हों, बट मोस्ट ऑफ द बच्चे कुछ भी नहीं कर रहे हैं उस दिन, तो उस दिन हमारा जो लेक्चर होगा शाम को पाँच बजे वाला, वो हम सुबह में लाइव जाके लेंगे ताकि हम आपस में इंटरैक्ट भी कर सकें। लेकिन फिलहाल जो सारे लेक्चर्स आपको मिलेंगे वो मिलेंगे शाम को पाँच बजे। पाँच बजे आपको लेक्चर मिला करेंगे, हर एक लेक्चर M W F T T S, हर एक लेक्चर आपको पाँच बजे मिलेगा। और आप सब जानते हैं इनिशियली अभी आपको हफ्ते में हर एक दिन एक लेक्चर मिल रहा है, बाद में जाके दो दो लेक्चर भी मिलना शुरू हो जाएंगे, फिर उनका क्या टाइम रहेगा वो बात की बात है। अभी के लिए पाँच बजे आपके पास हर एक लेक्चर आएगा। अब बात रही अगर संडे की, तो संडे को एक्स्ट्रा चीज़ें होती रहेंगी, जैसे कि बहुत डिमांड आ रही है क्विज की, साइंस वर्सेस एसएसटी, हो सकता है इस संडे नहीं तो अगले संडे आपको वो मिल जाए, उसके ऊपर भी काम चल रहा है। कभी किसी संडे हम लोग मैराथन कर रहे हैं, किसी संडे हम लोग कोई क्विज कर रहे हैं, किसी संडे कोई साइंस के ट्रिक्स के ऊपर वीडियो आ रही है, टीचर्स के बीच में आपस में कोई चैलेंजेस आ रहे हैं, मतलब कोई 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 एमसीक्यू आ रहा है, सीयूईटी के लिए कोई एमसीक्यू के क्वेश्चंस की तैयारी कर रहे हैं, मतलब संडे भी कुछ ना कुछ आपके पास आता रहेगा। शॉर्ट्स भी साथ साथ आते रहेंगे हफ्ते में, ताकि कहीं कोई एक्सपेरिमेंट है जो क्लास के अंदर नहीं हो सकता लेकिन उसको समझाना बहुत ज़रूरी है, तो उसको अल-, अलग से किसी जगह पे रिकॉर्ड करके शॉर्ट की फॉर्म में डाल देंगे और लेक्चर में बता देंगे कि यार इसके ऊपर शॉर्ट डाल दिया गया, जाके इसके ऊपर देख लो, क्योंकि एक्सपेरिमेंटल नॉलेज भी बहुत ज़रूरी है। फैक्ट्स, मान लो एसएसटी की कोई डेट्स हैं, कोई फैक्ट हैं, इंग्लिश में कोई प्रोनाउंसिएशन है, कोई नया वर्ड है, मैथ्स में कोई फॉर्मूला याद करने की ट्रिक है, कोई ईजी ट्रिक है फॉर कैलकुलेशन, वो सब शॉर्ट्स की फॉर्म में आपके पास आती रहेंगी और संडे को एक्स्ट्रा चीज़ें आपके पास आती रहेंगी। तो इस प्रकार से हम लोग चलने वाले हैं आ, इस चैनल पे। अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, ये सारा प्रोसेस तो हम समझ गए कि एमडब्ल्यूएफ क्या आएगा, टीटीएस क्या आएगा, पाँच बजे क्या आएगा, संडे को क्या आएगा, लेकिन ये सब लागू कब से हो रहा है, ये सब स्टार्ट कब से हो रहा है? तो आंसर है बच्चों, ये सब चीजें स्टार्ट हो रही हैं कमिंग थर्सडे से। ये सब चीजें स्टार्ट हो रही हैं बच्चों थर्सडे से। जो थर्सडे आ रहा है हमारे पास, आज क्या डे है? आज है ट्यूसडे, कल है वेडनेसडे और परसों है थर्सडे, यानी कि इकतीस तारीख, एक तारीख, दो, दो तारीख से चीजें आपके पास आना शुरू हो जाएंगी। थर्सडे को पांच बजे तुम्हारा भाई तुमसे मिल रहा है साइंस लेके, चैप्टर का नाम है केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस। ठीक है बच्चों, तो थर्सडे को पांच बजे मिलते हैं केमिकल रिएक्शन इक्वेशन, और ताबड़तोड़ तरीके से पढ़ाई शुरू कर देंगे। आप दोबारा बोल रहा हूं, जाके चेक कर लो बच्चों, बच्चों का साथ लास्ट के दिन तक नहीं छोड़ा है, जो पेपर हुआ है उसको भी डिस्कस किया है, तो बिल्कुल उसी प्रकार तैयारी आपकी चलेगी, आपको बिल्कुल वो फील आएगी कि आप ट्यूशन सेंटर में बैठे हुए हो। समझ रहे हो बच्चों? तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से थर्सडे को पाँच बजे साइंस के लिए केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन के लिए तैयारी ज़ोरों शोरों पे। Thank you so much.
Are you ready?